आज मैंने जिस तरीके से ये नमकीन बनाई है, इसको बनाने में बहुत ही कम समय लगता है, बहुत कम तेल लगता है और बहुत कम तेल में ये फ्राई होता है। फ्राई करते समय ये तेल बिल्कुल ना के बराबर सोखता है और बहुत ही खस्ता ये नमकीन बनता है। आप इसे बना के स्टोर करके एक से डेढ़ महीने तक रख भी सकते हैं। तो मैं इस नमकीन को थोड़ा अलग तरीके से बनाती हूँ। तो चलिए इस नमकीन को बनाते हैं। इसको बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक कटोरी गेहूँ का आटा लिया है। इसी कटोरी से आधा कटोरी इसमें बेसन डालेंगे। तो मेज़रमेंट आप एक ही कटोरी या कप से करें। गेहूँ के आटे की जगह पे आप मैदा भी ले सकते हैं, पर मैंने इसको पूरे तरीके से गेहूँ के आटे से बनाया है। टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें नमक डाल देंगे, आधा चम्मच इसमें हल्दी पाउडर डालेंगे जिससे इसकी इसमें कलर बहुत अच्छा है। आधा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर डालेंगे और एक चम्मच अजवाइन को क्रश करके डालेंगे। बीच में हल्का सा गड्ढा कर लेंगे और तीन से चार चम्मच के अंदाज में इसमें रिफाइंड ऑयल डालेंगे। आप इसकी जगह पे देसी घी भी डाल सकते हैं और इन सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लेंगे ताकि नमक, बेसन, आटा जो है वो अच्छे से मिक्स हो जाए। यहाँ पे मैंने एक से डेढ़ कटोरी के अंदाज में बिल्कुल फ्रेश मेथी का पत्ता लिया है तो मैंने इसके डंठल को इसमें नहीं डाला है। केवल इसके पत्ते को तोड़ के अच्छे से धो के दो तीन पानी और इसको बारीक बारीक काट लिया है। मेथी के पत्ते को ना ही मैंने भूना है, ना ही मैंने सुखाया है, बिल्कुल फ्रेश पत्ते को तोड़ के और धो के काट के मैंने इसमें डाल दिया है। एक डेढ़ मिनट के लिए इसको इसमें अच्छे से मसल ले ताकि मेथी का जो फ्लेवर है वो आटे में आ जाए। हल्का हल्का इसमें पानी डालते हुए इसका आटा लगाएँगे तो इसका आटा ना बहुत ज़्यादा सख्त लगाए, ना बहुत ज़्यादा सॉफ्ट लगाए। जैसे हम पूड़ी के लिए आटा लगाते हैं, ठीक उसी तरीके से इसका आटा लगाएँगे। यहाँ पे मैंने आटा गूँथ लिया है, हल्का सा इसको चपटा करके एक चम्मच इस पर और तेल डाल दें और आधे मिनट के लिए इसको और थोड़ा सा मसल लें। ढक के इसको 10 से 15 मिनट के लिए रख दें ताकि आटा थोड़ा सा अच्छे से फूल जाए। तो 10-15 मिनट हो गया है, अब मैंने इसकी लोई बनाई है तो जितना बड़ा आप रोटी के लिए लोई लेते हैं ठीक उतना ही बड़ा सारी लोइयाँ इसकी बना लें। उसके बाद आप कोई चकला ले लें या फिर चॉपिंग बोर्ड पे थोड़ा सा सूखा आटा डालते हुए एक लोई ले लें और इसको हम लंबे शेप में बेलेंगे। ना इसको हम स्क्वायर शेप में बेलेंगे, ना गोल बेलेंगे, इसको हम ओवल शेप में बेलेंगे। तो बहुत ज़्यादा ना इसको मोटा रखना है, ना बहुत ज़्यादा इसको पतला रखना है। थिकनेस मैं आपको दिखा रही हूँ कि देखिए रोटी से ये थोड़ा सा मोटा है और बहुत ज़्यादा इसको लंबा भी नहीं बेलना है। मीडियम साइज़ का इस तरीके से बेल ले, दो चुटकी इस पर सूखा आटा डाल दें। इस तरीके का कोई भी हैंडल वाला अगर लकड़ी का पलटा आपके पास हो तो आप उसे ले लें। इसकी जगह पे आप कोई प्लास्टिक का साफ पाइप भी ले सकते हैं। पर मैंने आपको इससे करके दिखाया है, ये मथनी है जिससे कि घी निकालते हैं या फिर लस्सी बनाते हैं, तो ये सबके घर में अवेलेबल होता है, इसीलिए मैं आपको इससे बना के दिखा रही हूँ। आप चाहें तो बच्चों को खिलौनों में जो बेलन आता है उससे भी बना सकते हैं। तो बस इसके हैंडल को इस पर रख दें और ईज़िली इसको इस पर रोल कर दें और हल्का सा प्रेस करते हुए इसको निकाल लें। तो देखिए कितना इजी तरीके से ये निकल गया, बीच में बहुत अच्छा सा इसमें होल भी बन गया है।
तो ठीक इसी तरीके से एक एक लोई लेते जाएँ, इसको ओवल शेप में बेल दें, थोड़ा सा सूखा आटा इस पर डाल दें और मथनी के हैंडल को इस पर रखते हुए अच्छे से इसको फोल्ड कर लें। तो सारे नमकीन को पहले इस तरीके से बना लें, उसके बाद हम इसको स्टीम करेंगे। तो देखिए मैं पूरी तरीके से भी इसको दिखा रही हूँ कि ये मथनी है जिससे कि दाल वगैरह मथते हैं या फिर मक्खन निकालते हैं। इसी मथनी के हैंडल से मैंने सारे नमकीन को बनाया है। तो सारे नमकीन को मैंने बना के तैयार कर लिया है। गैस पे मैंने एक कढ़ाई में पानी उबलने के लिए दो ग्लास रखा है। पानी में उबाल आ गया है तो इसके ऊपर कोई भी आप जाली का एक बर्तन रख दें या फिर इस तरीके का स्टीमर की जाली रख दें और इसके ऊपर भी हल्का सा घी या तेल लगा दें ताकि नमकीन जो बना के रखा वो इस पर चिपके नहीं। और सारे करके एक एक नमकीन को इसके ऊपर रख देंगे और किसी बराबर ढक्कन से जिससे कि इसका स्टीम बाहर ना निकले उससे इसको ढक देंगे। मीडियम फ्लेम पे इसको सात से आठ मिनट के लिए पकने देंगे। बहुत हाई फ्लेम पे इसको नहीं पकाना है। और जब सात से आठ मिनट हो जाए तो गैस की फ्लेम को बंद कर दें। एक चक्कू मैं इसके अंदर डाल के दिखा रही हूँ कि देखिए चक्कू बिल्कुल क्लीन निकला है, बहुत अच्छे से ये पक गया है। तो जाली को हटा के बाहर निकाल दे और इसको पूरी तरीके से ठंडा हो जाने दे। जब ये ठंडा हो जाए तब आप इसको इस तरीके से एक चॉपिंग बोर्ड पे रख लें। और देखिए कितना अच्छा से इसका होल बना हुआ है, ये बिल्कुल आपस में चिपका भी नहीं है। आधे आधे इंच की चौड़ाई में इसको इस तरीके से काट लें। तो बहुत ज़्यादा ना इसको पतला काटना है, ना बहुत ज़्यादा चौड़ा काटना है। तो बस आधे इंच की चौड़ाई में सारे जो ये नमकीन बना के तैयार किया है इसको काट लें। और इसको फ्राई करने के लिए गैस पे मैंने तेल भी गरम कर लिया है। तेल को बहुत ज़्यादा गरम ना करें, मीडियम गरम करें और थोड़ा थोड़ा इस नमकीन को इसमें डालते जाएँ। इसको मीडियम फ्लेम पे फ्राई भी करेंगे, बहुत हाई फ्लेम पे इसको ना फ्राई करें, मीडियम फ्लेम पे फ्राई करें। और देखिए जो इसकी लेयर है वो अपने आप ही खुलने लगती है, जो कि मैंने इसको हैंडल पे लगा के मोड़ा था तो वो लेयर अपने आप ही खुलती हैं। बहुत ही क्रिस्पी बनता है ये। और जितने तेल में मैंने इसको अभी डाला है फ्राई करने के लिए, सारे नमकीन को फ्राई करने के बाद भी तेल बिल्कुल उतना ही है, ज़रा सा भी तेल नहीं इसमें एब्जॉर्ब करता है ये। तो बहुत ही खस्ता, बहुत ही कुरकुरा, कम तेल में बनने वाला ये मठरी है। और देखिए सारी लेयरें इसकी कितनी अच्छी से खुल रही हैं। तो बस थोड़ा थोड़ा इस तरीके से नमकीन डालते हुए मीडियम फ्लेम पे सारे नमकीन को फ्राई कर लेंगे। और देखिए कितना अच्छा ये नमकीन बन के तैयार हो गया है। आप चाहें तो थोड़ा सा इसके ऊपर चाट मसाला भी डाल सकते हैं, चटनी के साथ या फिर अचार के साथ या फिर चाय के साथ भी आप इसको खा सकते हैं। इसको स्टोर करके आप डेढ़ से दो महीने तक रख भी सकते हैं, ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होता है। और देखिए एक मठरी मैं तोड़ के भी दिखा रही हूँ कि ये कितना खस्ता नमकीन बना हुआ है, बिल्कुल चार चम्मच तेल में। और फ्राई करते समय ये बिल्कुल ना के बराबर तेल को सोखता है। तो इस यूनिक से नमकीन को आप भी ज़रूर ट्राई करें, ये आपको भी बहुत पसंद आएगा।